आदर, आदाब, अभिनंदन, आभार। This is Shubham Kumar. Hello everyone, welcome to Shubham Shiksha. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे और आप अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे ये फेस्टिव वीक। ठीक है, इसी वीक में हम लोग आगे बढ़ते हैं because आपका तुरंत एग्जामिनेशन वीक शुरू होने वाला है। उससे पहले हम लोग इस फेस्टिव वीक को ही थोड़ा पढ़ाई वीक ही बनाते हुए एग्जामिनेशन के स्ट्रेस को कम करें। इसके लिए अभी तक जो वीडियो आ रही थी वो थी सिर्फ और सिर्फ साइंस और मैथमेटिक्स के लिए, लेकिन अब से एसएसटी का ही वीडियो सब्सिक्वेंटली अपलोड अपलोड किया जाएगा। ठीक है, जिसमें कि धीरे धीरे करके हम लोग सभी चैप्टर को एक एक करके पढ़ते हुए जाएंगे। ठीक है, इस सीरीज में जो होगा, खास बात यह है इस सीरीज में कि हम लोग ncert का लाइन बाय लाइन रीडिंग करके सारा समरी एक शॉट में ख़त्म करेंगे। साथ ही साथ हर एक पैराग्राफ से पूछा गया क्वेश्चन को भी मैं बताऊंगा, आपको नोट डाउन उसको कर लेने हैं। जिन बच्चों ने मेरा study material बोरो करा है, खरीदा है study material मेरा, उनको ये नोट्स प्रोवाइड किया गया है। वो अगर सुन रहे हैं तो आप जानते होंगे कि आपको प्रोवाइड किया गया है और आप अच्छे तरीके से उसको प्रिपेयर करिए। उसके अलावा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, एसएसटी में वो पर्याप्त है। और एसएसटी में वो नोट्स पढ़ लिए, समरी पढ़ लिए, क्वेश्चन बना डाला, क्वेश्चन देख डाला, बस वो पर्याप्त है। उसके अलावा आपको बस वीडियो देखना है, बात खत्म है आपका। ठीक है, और जो नहीं लिए इसके विषय में थोड़ा सोचिए, because मैं इसमें कोई दबाव नहीं है, खरीदना ही खरीदना है, डिपेंड करता है आप पे कि आप इसको कैसे डील करते हैं, कैसे देखते हैं इस बात को। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं, because हमारा एक सेशन जो है सत्रह सॉरी फिफ्टीन नवंबर से चालू हो चुका है। ठीक है, दूसरा शिफ्ट जो है एक दिसंबर से चालू होने वाला है, उससे पहले आप ले सकते हैं, लेकिन जो डेट है, सॉरी जो फ़ी है वो वन थाउजेंड रुपीज़ को बढ़ा के कर दिया गया है। ठीक है, वन थाउजेंड रुपीज़ से एक रुपये कम अभी फ़िलहाल नहीं लिया जाएगा। ठीक है, ना ही एक रुपये ज़्यादा लिया जाएगा। ठीक है, और ये फिक्स रेट हो जाएगा, इसके अलावा आपको बढ़ोतरी का सामना नहीं करना पड़ेगा। हो सकता है मे बी जो एग्जामिनेशन वीक आए तब जाके थोड़ा आपको कॉस्ट बढ़ता हुआ दिखे, लेकिन फिलहाल जो पाँच सौ दिए हैं उसको भी वही मिलेगा जो आप हज़ार दे करके अब लेंगे। ठीक है, लेकिन फिलहाल कुछ कुछ छठ पूजा के लिए बोला गया है, बहुत बच्चे बोल रहे हैं कि मेरे पापा अभी बाहर हैं, छठ पूजा में आएंगे। ठीक है, उनके लिए प्रेफरेंस दिया गया है कि एक दिसंबर तक, ठीक है, एक दिसंबर तक जो है वो मिनिमम कॉस्ट लिया जाएगा, that is five hundred rupee for all. ठीक है, उसके बाद जो है वन थाउजेंड रुपी लिया जाएगा फ्रॉम आफ्टर वन दिसंबर, एक दिसंबर के बाद से एक हज़ार रुपया होगा उसके। तो आप बोलिएगा कि सर जब दिन नज़दीक बच गया तो आपको कम लेना चाहिए था ना, ऐसा नहीं होता है। मान लीजिए कि दिन आपका नज़दीक बच जाता है, फिर क्या होता है कि बच्चे का पूरा का पूरा जिम्मेदारी मेरे ऊपर होता है, तो दिन बचने के बाद उसको कैसे प्रिपरेशन करवाना है वो सब मेरे ऊपर डिपेंड करता है। इसीलिए क्या है कि मुझे एक्स्ट्रा चार्जेस करने पड़ते हैं। ठीक है, because उन पर ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। ठीक है, तो चैप्टर जो हम लोग करने जा रहे हैं आज वो है POWER SHARING. क्या है? POWER SHARING. तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह आता है हमारे दिमाग में कि क्यों करे भाई शेयर पावर। ठीक है, इसके विषय में हम लोग आज इस चैप्टर में पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, उससे पहले कुछ क्लास नाइन्थ में जो पढ़े थे, क्लास नाइन्थ में जो पढ़े थे उसका थोड़ा रिकैप कर लेते हैं। हाईलाइट किया हुआ लाइन को देखिए क्या लिखा हुआ है। In a democracy all power does not rest with any one organ of the government. Democracy में सभी पावर जो है किसी एक गवर्नमेंट, किसी एक ऑर्गन के हाथ में नहीं रहता है, ठीक है। And intelligent sharing of power among legislature, power को शेयर किया जाता है लेजिस्लेचर के साथ, एग्जीक्यूटिव के साथ और जुडिशियरी के साथ, ठीक है। चलिए, is very important to design a democracy. एक डेमोक्रेसी के लिए सबसे जरूरी क्या है कि आप पावर को डिवाइड करें, पावर को शेयर करें, ठीक है। हमने क्या पढ़ा, हमने अब आपने इस चैप्टर में पढ़ना है क्या, बेल्जियम और श्रीलंका की कहानी, about how democracy handle demand of POWER SHARING, कैसे POWER SHARING का डिमांड जो है डेमोक्रेसी चाहता है। And the story yield some general conclusion about the need of POWER SHARING. Yield मतलब होता है बताना, देना, ठीक है। जैसे कि, जैसे मान लीजिए कि फैक्ट्री क्या यील्ड करता है, तो जो रॉ मटेरियल लिया होगा उसको बना करके नया चीज़ तैयार करता है, उसको यील्ड बोलते हैं। उसी तरीके से ये चैप्टर हमें एक यील्ड देगा क्या कि पावर को शेयरिंग करना क्यों जरूरी है। इस दो कहानी से, बेल्जियम और श्रीलंका की कहानी से हम लोग सीखेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं बेल्जियम और श्रीलंका की दास्तान, दास्तान बेल्जियम और श्रीलंका शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, क्या है कि Belgium is a small country in Europe, smaller in area than state of Haryana. Belgium जो है एक छोटा सा कंट्री है यूरोप का, जिसका एरिया जो है स्टेट ऑफ हरियाणा से भी छोटा है। It has a border with France, Netherland, Germany and Luxembourg. इसका जो बॉर्डर है चारों तरफ से घिरा हुआ है फ्रांस से, फ्रांस से घिरा हुआ है, नीदरलैंड से घिरा हुआ है, जर्मनी से और लग्जमबर्ग से घिरा हुआ है, ठीक है। आगे क्या है, it has a population of little over one crore, about half of the population of Haryana. इसका जो पॉपुलेशन है ना वो एक करोड़ है, मतलब कि आधा हो गया पॉपुलेशन ऑफ हरियाणा, यानी हरियाणा का दो करोड़ पॉपुलेशन है तो इसका आधा क्या है पॉपुलेशन है हमारे बेल्जियम का, ठीक है। The ethnic composition of this small country is very complex. देखिए दोस्तों, इथनिक का मतलब क्या होता है, इथनिक होता है एक सोशल डिवीजन जो कि कल्चर पे बेस होता है। ऐसा सोशल ग्रुप जो कि कल्चर पे बेस हो, जिसका मानना हो कि कल्चर पे उसका विश्वास हो, यानी कि कल्चरल हो, धार्मिक हो, जातिवाद हो, ठीक है। तो कंट्री जो है ना बहुत कॉम्प्लेक्स है इस मामले में। इसका जो धर्म का जो कंपोजिशन है नहीं हो ना, जैसे मान लीजिए इंडिया की बात करें तो यहाँ पे हिंदू, मुस्लिम, सिख, सिख चारों रहते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारे रीजन रिलीजन फॉलो करने वाले रहते हैं। तो क्या एक कंपोजिशन है, तो इस छोटे से कंट्री का जो कंपोजिशन है ना काफ़ी भयानक, काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, काफ़ी पेचीदा है। Of the country's total population 59% lives in the Flemish region. पूरे कंट्री के सारे पॉपुलेशन का 59% लोग कहाँ रहते हैं, फ्लेमिश रीजन में रहते हैं। यानी एक करोड़ का उनसठ लाख लोग कहाँ रहते हैं, आपके फ्लेमिश रीजन में रहते हैं और डच बोलते हैं। बात याद रखिएगा, फ्लेमिश रीजन में रहते हैं और डच बोलते हैं कितना, 59%। अनदर 40% जो है वेलोनिया में रहते हैं और फ्रेंच बोलते हैं, ठीक है। 59% लोग फ्लेमिश में रहते हैं, स्पीक करते हैं डच। अनदर 40% जो कि वेलोनिया रीजन में रहते हैं और बोलते हैं फ्रेंच।
बच गए जो वन परसेंट है वो क्या बोलते हैं, वो, अ, of the Belgians speak German, वो क्या बोलते हैं, जर्मन बोलते हैं। In the capital city Brussels, उनका जो कैपिटल सिटी है ब्रसेल्स, वहाँ पे क्या है, eighty percent people speak French while twenty percent people Dutch speaking. वहाँ का जो सिटी कैपिटल ब्रसेल का है, जो, अ, सॉरी बेल्जियम का जो क-, कैपिटल है ब्रसेल, वहाँ अस्सी परसेंट लोग इस बोलते हैं फ्रेंच और बीस परसेंट लोग बोलते हैं डच। ठीक है, ये बात समझ में आ गया। अगला बात क्या है, यहाँ तक के लिए जैसे कि ये वाला जो लाइन हुआ यहाँ से यहाँ तक, इस पे क्वेश्चन क्या बन सकता है, क्वेश्चन को नोट डाउन करिएगा। अभी तो जहाँ तक पढ़े हम लोग, इसे जो क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों, क्वेश्चन इस प्रकार है। Wait a minute, let me write. ठीक है, क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन है यहाँ पे क्या कि describe, describe the ethnic composition of Belgium, describe the ethnic composition of Belgium, of Belgium, यहाँ से आप इसको बता दीजिएगा। ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ पे ये बनता है। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे पढ़ते समझ में आया अभी तक। यहाँ पे क्या देखे हमने, हमने क्या देखा कि the minority French speaking people community was relatively rich and powerful. Minority क्या है, फ्रेंच बोलने वाले लोग माइनॉरिटी में है, because French बोलने वाले कितने हैं, फोर्टी परसेंट है। Forty percent lives in Wallonia region speak French. तो चालीस परसेंट लोग जो है जो फ्रेंच बोलते हैं वो माइनॉरिटी है, यानी कम मात्रा में है, बट वो क्या है, रिलेटिवली रिच एंड पावरफुल है, रिच भी और पावरफुल है। This was resented by the Dutch speaking community who got the benefit of economic development and education much later. जो कि डच बोलने वाले लोग हैं वो संख्या में तो ज़्यादा हैं, लेकिन उतना रिच और धनी मनी नहीं है, इसलिए उनको एजुकेशन जो है और जो उनका जो डेवलपमेंट हुआ ना वो काफ़ी देर से हुआ। ठीक है, this led to tension between the Dutch speaking people and French speaking community. इससे क्या हुआ, दोनों में तनाव बढ़ने लगा, डच बोलने वाले में और फ्रेंच बोलने वाले में, because एक पूरा सुख समृद्ध था और एक क्या है मेजोरिटी में तो ज़्यादा है, ज़्यादा पीपल है, लेकिन क्या है डेवलप्ड नहीं है, ज़्यादा पीपल है डेवलप्ड नहीं है, और दो ही घर है और विशाल विशाल है, और पांच घर हैं लेकिन झोपड़ी है, तो किसको बोला जाएगा डेवलप्ड, ये होंगे डेवलप्ड। तो जितना भी एजुकेशन वगैरह होगा सबका फायदा इसको इनको मिलेगा, because ये क्या है माइनॉरिटी में है, लेकिन क्या है ये डेवलप्ड है, इसलिए क्या है दोनों में तनाव बढ़ने लगा। ड्यूरिंग नाइनटीन फिफ्टीज एंड नाइनटीन सिक्सटी, उन्नीस सौ पचास से लेकर उन्नीस सौ साठ के बीच में the tension between the two community was more acute in Brussels. जो तनाव था ना वो सबसे ज़्यादा बढ़ने लगा कहाँ, ब्रसेल्स में। ब्रसेल्स क्या था, बेल्जियम का जो है कैपिटल सिटी था। यहाँ पे क्या हुआ, Brussels presented a special problem. Brussels क्या था, एक अलग प्रॉब्लम था। प्रॉब्लम ये था कि the Dutch speaking people constitute a majority in the country. 59% लोग डच बोलते हैं कंट्री में, वहीं 20% लोग ही बोलते हैं मात्र ब्रसेल्स में। बात समझ आया कि डच बोलने वाले लोग जो हैं मेजोरिटी तो है कंट्री में, लेकिन माइनॉरिटी है कैपिटल में।
डच बोलने वाले लोग कंट्री में तो मेजोरिटी में है, लेकिन कैपिटल सिटी में माइनॉरिटी में है, ठीक है। ये बहुत ही गलत अजब अजब तरीके का क्या था, एक प्रॉब्लम था, ठीक है। तो let us compare this to the situation in other country, ठीक है। इससे पहले यहाँ पे क्या हो सकता है, एक क्वेश्चन यहाँ पे क्या बन सकता है जो अभी तक पढ़े उसमें बन सकता है क्वेश्चन। क्वेश्चन बन सकता है आपका कि डिस्क्राइब, नोट डाउन करते जाइएगा, describe the tension between, sorry tension that existed, existed, लिख दीजिए ऐसा, between, between Dutch and French speaking, speaking people in, कहीं पे लिख लीजिएगा इन बेल्जियम, इन बेल्जियम, यहाँ से यहाँ तक लिख लीजिएगा, इसको लास्ट में लिख लीजिएगा यहाँ से, ठीक है, कि describe the tension that existed between the Dutch and French speaking people in Belgium, ठीक है। आगे चलते हैं, ये कहानी हो गई बेल्जियम का, ठीक है। Let us compare this to the situation in other country Sri Lanka. अब बात करते हैं श्रीलंका बाबा का। देखिए क्या है यहाँ पे, Sri Lanka is an island nation, Sri Lanka का एक आइलैंड नेशन है, just a few kilometre of the southern coast, southern coast से बहुत ही कम दूरी पे है, जो कि तमिलनाडु में, तमिलनाडु से कुछ ही दूर पे है, किलोमीटर पे, ठीक है। It has about 2 crore people, about the same as Haryana. इसके पास जो पॉपुलेशन है वो 2 करोड़ का आबादी का है, जो कि भारत में हरियाणा के बराबरी है, ठीक है। Like other nation the South Asia region, Sri Lanka has a diverse population. South Asia के रीजन में श्रीलंका जो उसका क्या है, डाइवर्स पॉपुलेशन। इसमें क्या है, इधर major social groups are the Sinhala speaker. जो मेजर सोशल ग्रुप है वो क्या है, सिन्हाला बोलते हैं, जो कि 74% है। तमिल बोलने वाले ना 18% है। लेकिन इसमें क्या है कि तमिल बोलने वाले का दो कैटेगरी है, there are to sub group. पहला है जिनका Tamil native of the country, जिनका जो पूर्वज जो थे वो, वो कहाँ थे, श्रीलंका के ही थे, पहला वो हो गए, उनको बोलते हैं हम लोग श्रीलंकन तमिल। क्या बोलते हैं, श्रीलंकन तमिल, और वो थे 13%। बचा 5% क्या है, the rest, यानी कि 5% हुज फोर फादर, जिनके पूर्व, जिनके पूर्वज जो थे केम फ्रॉम इंडिया, जो कि इंडिया से गए थे एज अ प्लांटेशन वर्कर, जो कि प्लांटेशन वर्कर में काम करने के लिए श्रीलंका गए और वहीं बस गए, ठीक है। कब, कॉलोनियल पीरियड में, यानी जब हम लोग अंग्रेज के गुलाम थे उस समय वहाँ पे गए। And are called Indian Tamil, उनको क्या बोला जाता है, इंडियन तमिल बोला जाता है। बात समझे कि नहीं समझे? श्रीलंका में था दो टाइप का था, एक था सिन्हाला बोलने वाला और एक था तमिल बोलने वाला। सिन्हाला बोलने वाले जो थे हमारा ये हो गया 18% और ये हो गया कितना 79% जो था, कितना था 79 था ना, ओके, 74 था, ठीक है, याद रखिएगा क्या है, 74% जो थे वो क्या बोलते थे, सिन्हाला बोलते थे, और 18 में से 13 जो थे वो श्रीलंकन तमिल थे, जिनका जो पूर्वज था वो श्रीलंका का ही था, और 5 जो थे जिनका पूर्वज जो थे, फोर फादर जो थे, उनको बोलते हैं हम लोग इंडियन तमिल, जिनका पूर्वज जो थे प्लांटेशन वर्कर के लिए कॉलोनियल पीरियड में वहाँ पे गए थे और वहीं बस गए थे, ठीक है। As you can see from the map, Sri Lankan Tamil are concentrated in the north and east of the country. आप देख सकते हैं इस मैप में कि श्रीलंकन तमिल जो थे दोस्त वो नॉर्थ ईस्ट में थे, यहाँ पे लाई करता है, देख रहे हैं इस श्रीलंका के बॉर्डर का हमें कहाँ मिल रहा है, नॉर्थ ईस्ट में हमें देखने को मिल रहा है। कहाँ मिल रहा है देखिए यहाँ पे मिल रहा है ना, इस रीजन में वो रह रहा है, ठीक है। ऐसा कोई मतलब नहीं है, बस आपको दिखाने के लिए दिखा रहा हूँ। Sri Lankan Tamils are concentrated in the northern and the east of the country. Most of the Sinhala speaking people are Buddhist. जितना भी जो लोग सिन्हाला बोलते थे उसमें करीब करीब सब क्या थे, बुद्धिस्ट थे। While most of the Tamil are Hindu और मुस्लिम। जो तमिल बोलने वाले थे वो क्या थे, हिंदू या फिर मुस्लिम थे। About 7% Christian who are both Tamil and about 7% Christian who are both Tamil and Sinhala. 7% बचा ना, यानी इससे देखिए 72 हो गया सिन्हाला, 18 हो गया आपका, आ, आ, आपका, आ, सॉरी तमिल, और 7% जो थे वो क्या बोलते थे, 7% क्या बोलते थे, तमिल या सिन्हाला दोनों बोलते थे। उनका जो धर्म था वो क्या था, क्रिश्चियन धर्म था। पहला बात समझे, एक जो थे सिन्हाला बोलने वाला उनका धर्म क्या था, बुद्धिस्ट धर्म का पालन करते थे। तमिल बोलने वाले या तो हिंदू थे नहीं तो मुस्लिम थे। क्रिश्चियन जो थे वो क्या बोलते, तमिल और सिन्हाला दोनों बोलते थे, वो 7% थे, तमिल 18% थे और सिन्हाला वाला 72% हुआ करते थे। ये क्या था, कंपोजिशन ऑफ श्रीलंका। इस पे क्वेश्चन क्या बना सकता है, इस पे क्वेश्चन बनेगा आपका ऐसा कि डिस्क्राइब, नोट डाउन कर लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 3 है आपका कि describe the ethnic composition of Sri Lanka, ethnic composition of Sri Lanka, ठीक है। एक बार फिर से बोल देता हूँ कि describe the ethnic composition of Sri Lanka, describe the ethnic composition of Sri Lanka and describe the ethnic composition of Sri Lanka, ठीक है। अच्छा अब क्या है देखिए यहाँ पे, just imagine what could happen in the situation like this. इस सिचुएशन में क्या होगा सोचिएगा। In Belgium a Dutch community could take advantage of its numeric majority and it force it will on the French and German speaking people. अगर क्या होगा, अगर डच कम्युनिटी जो है बेल्जियम के वो अपना ज़्यादा मेजोरिटी का फ़ायदा उठाए और अपना फोर्स करे, यानी कि अपना, अपना इच्छा जो है, विल मतलब इच्छा होता है, अपनी इच्छा को जबरदस्ती थोप दे फ्रेंच वाला और जर्मन बोलने वाले लोग पर, क्या होगा यदि, ठीक है।
This would push the conflict among communities of further. इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, विद्रोह शुरू हो जाएगा कम्युनिटीज में। This, this could lead to the a very messy partition between the of the country. क्या हो जाएगा, कंट्री का गजब का विभाजन, गजब का बंटवारा हो जाएगा। Both the side would claim control over Brussels. दोनों साइड चाहेंगे कि अपना ब्रसेल पे कंट्रोल बनाए रखें। अब यही सोचिए श्रीलंका के लिए क्या हो सकता है। In Sri Lanka the Sinhala community enjoyed an even bigger majority and could impose its will on the entire country. चूंकि ये काफ़ी ज़्यादा है सिन्हाला बोलने वाले, ये अपना मेजोरिटी जो है और अपना जो विल है, अपना इच्छा जो है, उस पर जबरदस्ती थोप सकते हैं पूरे कंट्री पर, ठीक है। Now let us look at the what happened in both this country. अब चलिए देखते हैं कि आखिर दोनों कंट्री में हुआ क्या आखिर में, ठीक है। चलिए आपके साथ चलते हैं। चलिए इसमें क्या है, मेजोरी, देखिए पढ़िएगा साथ में, majority, majoritarianism, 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 ठीक है। मेजोरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका में क्या बात है, देखिएगा कि Sri-, Sri Lanka emerge as a independent country 1948। Sri Lanka जो था 1948 में इमर्ज किया गया, इमर्ज हुआ इंडिपेंडेंट कंट्री के तौर पे। The leaders of the Sinhala community sought to secure dominance over the government by virtue of their majority. अब क्या देखा, जो सिन्हाला के जो लीडर्स सब थे वो क्या देखे, साउट मतलब होता है देखना, देखा उन्होंने क्या कि सिक्योर कर लेते हैं अपना डोमिनेंस, यानी कि अपना धौंस जमाते हैं गवर्नमेंट पे बाय the virtue, किसके तरीके से, अपने मेजोरिटी होने के तरीका से। देखा एक अपॉर्चुनिटी, देखा एक, एक जरूर उनको एक अपॉर्चुनिटी मिला क्यों ना गवर्नमेंट पे धौंस जमा जाए अपने ज़्यादा नंबर होने का। As a result the democratically elected government adopted a series of majoritarian, ठीक है। इसी कारण क्या हुआ, जैसे ही उनका सरकार बना, the democratically elect किया अपना गवर्नमेंट जो था, अडॉप्ट किया एक सीरीज का नाम है मेजोरिटेरियन। मेजोरिटेरियन का एक सीरीज है that measure to establish Sinhala supremacy. Sinhala के सुप्रीमेसी को, सिन्हाला का अपना वर्चस्व दिखाने के लिए इन्होंने क्या कर दिया, मेजोरिटेरियन लाया, ठीक है। अब से पूछा जाए मेजोरिटेरियन क्या होता है, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है मेजोरिटेरियन क्या है कि ऐसा belief that the majority community should be the able to rule a country. ऐसा मानना कि मेजोरिटी कम्युनिटी जो है यही रूल करेगा कंट्री को, in whichever way it want, जैसे मन है उसको वैसे चलाएगा, by disregarding the wishes and need of the minority people. अगर एक ऐसा मानना, ऐसा धार-, धारणा कि जो मेजोरिटी पीपल है वही सारा कंट्री को चलाएगा, उसके अपने अनुसार चलाएगा, जैसे च-, मन है उसको वैसे चलाएगा, बि-, बिना इसका परवाह किए कि माइनॉरिटी को क्या जरूरत है, इसको बोलते हैं हम लोग मेजोरिटेरियनिज्म, ठीक है। मेजोरिटेरियनिज्म क्या है, जिसमें कि मेजोरिटी जो है अपना धौंस जमाए बिना इसका ख्याल रखे कि उसका छोटे वाले भाई का क्या होगा, ठीक है, यानी कम मात्रा में है उनका क्या होगा।
देखिए क्या है, इन 1956 क्या हुआ, जब उनका सरकार बन गया उन्नीस सौ छप्पन में क्या हुआ, देखिए एक act was pass to recognise Sinhala as official language. पहला बात क्या कि एक ऐसा एक्ट बनाया गया, इसके कारण क्या हो गया कि सिन्हाला को एक ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया गया। दस डिसरिगार्डिंग तमिल, इसके कारण क्या होगा, तमिल को डिसरिगार्ड किया गया, उनका कोई वैल्यू नहीं दिया गया। The government followed preferential policies that favoured Sinhala applicant for university position and government job. Government job के लिए या यूनिवर्सिटी में एडमिशन दाखिले के लिए गवर्नमेंट क्या करता था, सिन्हाला के जो एप्लीकेंट थे यानी सिन्हाला वाला जो आवेदक थे उनको प्रेफरेंस देता था, ठीक है, उनको छूट मिलता था, उनको फेवर करता था। और तीसरा बात क्या हुआ कि new constitution stipulated that the state shall protect and foster Buddhism. एक नया संविधान बनाया, इसके साथ क्या हो गया कि स्टेट जो है प्रोटेक्ट करेगा और फोस्टर करेगा किसको, बुद्धिज्म को, ठीक है, बुद्धिज्म को आगे बढ़ावा देगा कौन, कॉन्स्टिट्यूशन। तो क्या हुआ, तीन तरीका से इनको हार्म किया गया। पहला इनका लैंग्वेज, दूसरा इनका जॉब, तीसरा इनका भगवान छीन लिया गया। कहने मतलब क्या है, बुद्धिस्ट को फेवर करता था और हिंदू मुस्लिम में कोई मतलब कोई दिक्कत नहीं है, आपको जो मन है वैसे करिए, ठीक है, उनको कोई उनका मतलब नहीं था उनसे, ठीक है। तो ये तीन बात जो है सबसे इंपॉर्टेंट बात है। इससे क्वेश्चन क्या बन सकता है कि एग्जामिन एनी फोर रीजन, ठीक है, सॉरी उसे चलते हैं आगे पहले चलते हैं, बाद में आपको क्वेश्चन लिखवा देंगे। All these government measures coming after one another gradually increase the feeling of alienation among the Sri Lankan Tamil. जैसे जैसे गवर्नमेंट का नया नया तरीका मेजर आने लगा, एक के बाद एक ऐसा लगने लगा कि जो फीलिंग जो है अकेलापन का फीलिंग महसूस करने लगे। कौन, फीलिंग ऑफ एलिनेशन कौन महसूस करने लगे, श्रीलंकन तमिल जो है ऐसा उनको लगने लगा कि उनको अछो किया जा रहा है, उनको हटाया जा रहा है, उनका कोई वर्चस्व नहीं चल रहा है, ठीक है, उनका बात का सम्मान नहीं है। They felt that none of the major political parties, ऐसा कोई बड़ा पार्टी नहीं है जो कि बुद्धिस्ट सिन्हाला द्वारा चला रहे हैं, उसमें से ऐसा कोई पार्टी नहीं है जो सेंसिटिव होकर के उनका लैंग्वेज और कल्चर को ख्याल रखे। उनके लैंग्वेज और कल्चर के लिए श्रीलंकन तमिल को ऐसा लगने लगा कि उनके लैंग्वेज और कल्चर के लिए ऐसा कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है या ऐसा कोई बुद्धिस्ट लीडर नहीं है जो कि उनके लैंग्वेज और कल्चर का आप संरक्षण कर सकते हैं। They felt that the constitution and, उनको ऐसा लगने लगा the constitution and the government policies denied them equal political right. जो जितना भी कॉन्स्टिट्यूशन जो है, संविधान है या गवर्नमेंट का पॉलिसी जो है, गवर्नमेंट का जो भी नियम नीति लागू हो रहे हैं, वो सभी जो है पॉलिटिकल राइट और को उनको क्या कर रहा है, इक्वलिटी होने से रोक रहा है। इनको श्रीलंकन तमिल को ऐसा लगा कि जितना भी आजकल जो कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान या गवर्नमेंट पॉलिसी आ रहा है, उनको डिनाई कर रहा है, उनको वंचित कर रहा है इक्वल पॉलिटिकल राइट से, and discriminated against them in getting jobs. उनको जॉब दाखिला लेने में भी डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है, and other opportunity and ignore their interest. उनके इंटरेस्ट को ख़त्म किया जा रहा है। इंटरेस्ट मतलब उनका जहाँ जहाँ पे रुचि था, जहाँ जहाँ भी धर्म था, जो भी कल्चर था, सबको ख़त्म किया जा रहा है। एज ए रिजल्ट, इसके कारण क्या हुआ, as a result the relation, as a result क्या हो गया, the relation between the Sinhala and Tamil community strained over time. धीरे धीरे क्या होने लगा कि सिन्हाला और तमिल के जो भी जो इनका जो रिश्ता था वो अब डोरी कमज़ोर होने लगी। इसको आप क्वेश्चन क्या बना सकते हैं, पहला तो आप क्वेश्चन बनाइएगा कि what do you mean by majoritarianism, ठीक है, आप मेजोरिटेरियनिज्म से क्या समझते हैं, पहला क्वेश्चन ये होगा। दूसरा क्वेश्चन क्या होगा, आप सुनिए लिख लीजिएगा। दूसरा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, what were the reason, ऐसा क्या रीजन था जिसके कारण, what were the reason for the alienation of Sri Lankan Tamil, Sri Lankan Tamil को एलिनेशन फील हो रहा था, मतलब अकेला फील हो रहा था, इसका क्या रीजन था, वही लिखा हुआ यहाँ पे देखिएगा। और क्वेश्चन क्या लिख सकते हैं, what was the effect on the country, इससे क्या इफेक्ट पड़ा कंट्री पे, इसका आंसर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आप क्या लिख सकते हैं, एग्जामिन एनी फोर रीजन, ऐसा चार रीजन बताइए इसके तहत रिलेशन जो था सिन्हाला और तमिल का वो क्या होगा, धीरे धीरे स्ट्रेंड हो गया, ठीक है। ऐसा चार रीजन बताइए जिसके कारण श्रीलंकन तमिल और जो हमारा, अ, सिन्हाला बोलने वाले हैं वो दोनों का जो, अ, अ, दोनों का जो रिश्ता था, रिलेशन था, वो अब स्ट्रेंड हो गया है, ठीक है। क्वेश्चन क्या क्या बन सकता है, let me एक बार लिख देता हूँ आपके लिए ताकि आपको अच्छा रहेगा। पहला क्वेश्चन लिखिएगा, what do you mean by majoritarianism, what do you mean by, पहला यहाँ पे इसमें ये वाला में इसमें ये क्वेश्चन हो जाएगा, what do you mean by majoritarianism, anism, ठीक है, मेजोरिटेरियनिज्म आप देख लीजिएगा। पहला क्वेश्चन तो ये हो गया, what do you mean by majoritarianism, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आप क्या लिख सकते हैं, दूसरा क्वेश्चन यहीं पे लिख सकते हैं कि what were the, what were the reason for the alienation, alienation of Sri Lankan Tamil, Sri Lankan, Sri Lankan, may be video कहीं लंबा ना हो जाए क्वेश्चन लिखने के चक्कर में, कोई बात नहीं, देखेंगे आप। Sri Lankan Tamil, what was the effect on the country, what was the effect on the country, बस समझे कि what were the reason for the alienation of Sri Lankan Tamil, Sri Lankan Tamil को ऐसा अकेला फील हो रहा था, ऐसा क्यों हो रहा था, इसका रीजन बताइए, and what was the effect, से क्या इफेक्ट पड़ा कंट्री पे वो बताइएगा, ठीक है। अच्छा अगला क्वेश्चन लिख सकते हैं आप क्या, कि एग्जामिन करिए, यानी कि बताइए ऐसा चार reason, examine any four reason, सब, सब CBSE में आया क्वेश्चन है, ठीक है, for strained relation between Sinhala and Tamil, ठीक है, कोई दिक्कत? चलिए आगे चलते हैं। ये पेज क्लियर हो गया। इस पेज में बात करते हैं क्या, देखिए अब क्या किया, श्रीलंकन तमिल को लगने लगा कि उनको जो है अधिकार छीना जा रहा है, इसलिए क्या कर दिया उन्होंने, the Sri Lankan Tamil launched parties and struggle for the recognition of Tamil as official language. Sri Lankan Tamil लोग क्या करने लगे कि लॉन्च करे पार्टीज बनाया, स्ट्रगल किया रिकॉग्नाइज करने के लिए कि तमिल को एक ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया जाए। For regional autonomy and equality of opportunity in securing education and job, job या एजुकेशन के लिए उनको इक्वलिटी मिला, ऐसा एक डिमांड करा उन्होंने। But their demand for more autonomy to provide province populated by the Tamil was repeatedly denied. हर बार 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 उनका जो, जो भी डेवलपमेंट का पॉलिसीज था, डिमांड था, सबको डिनाई यानी कि बार बार नेगलेक्ट किया जा रहा था। By nineteen eighties several political organisation were form demanding an independent Tamil Eelam. एक अलग पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन जो थे उनका मांग था क्यों नहीं हम एक अलग जो है, क्यों नहीं आप हमें एक अलग तमिल, तमिल इलाम यानी तमिल स्टेट बना देते हैं, ठीक है, in northern eastern part of Sri Lanka, ठीक है। लेकिन उन्होंने कोई सुनना इस पर स्वीकार नहीं करा। This distrust between the two community, अब दोनों में क्या होगा, ट्रस्ट, अविश्वास पैदा हो गया, कोई ट्रस्ट नहीं रहा दोनों में, यानी कि this distrust between the two community turn into wide spread conflict. धीरे धीरे क्या होगा, दोनों में जो होगा कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गया। It soon turn into a civil war. धीरे धीरे क्या हो गया कि जनाद्रोह शुरू हो गया। इस जनाद्रोह में क्या हो गया, as a result thousand of people of both communities have been killed. एक एक करके बहुत हजारों हजार लोग मारे गए। Many families were forced to leave the country, बहुत सारे फैमिली को कंट्री छोड़ के जाना पड़ा। And as refugees and many more lost their livelihood, बहुत सारे लोग अपने घर बार को भी खो दिए। Sri Lanka excellent record of economic development, education and health, हमने क्लास टेंथ के डेवलपमेंट चैप्टर में पढ़ा है श्रीलंका के काफ़ी डेवलप्ड कंट्री के मामले में पढ़ के। But the civil war has caused a terrible setback the social, cultural and economic life of the country. लेकिन सिविल वार क्या कर दिया, सिविल वार क्या कर दिया, एक गजब का सेटबैक ला दिया, काफ़ी पीछे कर दिया सोशल, कल्चरल और इकोनॉमिकल मामले में श्रीलंका को, ठीक है। इससे आप क्वेश्चन क्या बना सकते हैं, पहला क्वेश्चन आप बना सकते हैं, आप लिखते चलिएगा साथ में। इससे जितना ही पढ़ा आपने अभी यहाँ तो पढ़ा, ठीक है। इसमें क्या क्वेश्चन बन सकता है, पहला क्वेश्चन बन सकता है क्या, वेट अ मिनट, सॉरी, पहला क्वेश्चन बन सकता है आपका, what were the, what were the majoritarian measure, majoritarian measure taken in Sri Lanka To establish, to establish Sinhala supremacy. Sinhala supremacy को बढ़ाने के लिए क्या क्या तरीका इस्तेमाल किया गया था, आप समझ गए कि एक नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया जिसके तहत सिन्हाला को ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया गया, जॉब में उनको साथ दिया जाता था और उनके बात को निगलेक्ट किया जाता था, ये सब बात पढ़ लिए थे। अच्छा, अगला क्वेश्चन इस पर क्या बना सकता है कि what were the reason of civil war, what was the reason of reason of civil war, civil war of civil war and what was the impact and what is the impact of it, civil war का क्या इफेक्ट पड़ा in on the country, country पे क्या इफेक्ट पड़ा ये बताइएगा, ठीक है। चलिए अब पढ़ते हैं एकोमोडेशन इन बेल्जियम, बेल्जियम के एकोमोडेशन के बारे में। अभी तक हमने क्या पढ़ा, मेजोरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका, अब पढ़ते हैं हम लोग एकोमोडेशन इन बेल्जियम, ठीक है, कोई दिक्कत पढ़ाएं। चलिए, the Belgian leader took a different path, they recognise, Belgian के लीडर जो थे श्रीलंका के लीडर से अलग पाथ उन्होंने चुना। They recognise the existence of regional differences and cultural diversity. उन्होंने रीजनल जो डिफरेंस है या फिर कल्चरल डाइवर्सिटी जो है इसका ख्याल रखते हुए इसको रिकॉग्नाइज किया। Between 1970 and 1993 they amended their constitution 4 times. उन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को 4 बार अमेंड करके एक अरेंजमेंट तैयार किया जिसके तहत वो सभी को बराबरी का अधिकार और साथ में रहने का एक सेम कंट्री में क्या हुआ, that would enable everyone, सबको एक ऐसा चांस दिया टू लिव टुगेदर, साथ में रहने का with in the same country, ठीक है। The arrangement they took worked out is different from any other country. उनका जो अरेंजमेंट था वो सभी कंट्री से अलग था and more innovative, very innovative, यानी काफ़ी अचंभित करने वाला भी था। There here are some of the element of the Belgian model. Question पूछ देगा आपसे एग्जाम में क्या कि what were the element of the Belgian model, पहला क्वेश्चन ये हो सकता है, लिख लीजिएगा अभी। देखिए यहाँ से जो क्वेश्चन बना क्या, पहला सॉरी टॉपिक क्या बना, देखिए यहाँ पे क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या किया उन्होंने, जो बेल्जियन का मॉडल था उसमें कॉन्स्टिट्यूशन को क्या कर दिया गया, Constitution prescribe that the number of Dutch and French speaking ministers shall be equal in the central government. Central government में डच बोलने वाले बोलने वाले जितने मिनिस्टर होंगे उतना ही फ्रेंच बोलने वाले मिनिस्टर होंगे, ठीक है। Special laws required to support the majority of the member from each linguistic group. एक अलग सा कानून बनाया गया ताकि सब लिंग्विस्टिक ग्रुप के मेजोरिटी मेंबर का बात सुना जा सके। दस, इसे कैसे क्या होगा कि no single community can make decision unilaterally, यानी कि कोई सिंगल कम्युनिटी जो है एक अकेला, यूनिलेटरली मतलब कि अकेला, अकेला कोई डिसीजन नहीं ले सकता है, सबका सबका कम्युनिटी का सहमति जरूरी है, ठीक है। दूसरा बात क्या था कि many power of the central government has been given to state government. Central government के बहुत सारे पावर को स्टेट गवर्नमेंट को दे दिया गया of the two region of the country, country के दोनों रीजन में, and the state government are not subordinate to the central government. मतलब कि स्टेट गवर्नमेंट जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन नहीं था, मतलब कि आप क्या कर रहे हैं ये आपका जिम्मेदारी है, आपको सेंट्रल गवर्नमेंट को जवाब नहीं देना है, अलग कर दिया उन्होंने, उनको अलग कर दिया। उसके बाद क्या करा उन्होंने, तीसरा बात क्या कि Brussels has a separate government, उन्होंने कैपिटल के लिए अलग ही गवर्नमेंट बना दिया, in which both the community have equal representation, दोनों कम्युनिटी का इक्वल रिप्रेजेंटेशन रख लिया। अच्छा, मान लीजिए कि आप 80% हैं, कोई 20% है, आप दोनों के, आप कैसे मान लीजिएगा कि आपका और इसका दोनों का अधिकार बराबर है? उसी, उसी हाल, वही हाल हुआ था फ्रेंच वाला का। The French speaking people accepted equal representation. Brussels में जो है फ्रेंच स्पीकिंग पीपल जो 80% थे वो बात इसलिए मान गए because country में वो कितने थे, कंट्री में कम थे और कैपिटल में ज़्यादा थे। कंट्री में कम होने के कारण उनको ये बात मानना पड़ा because जो कंट्री में ज़्यादा थे, जो कंट्री में ज़्यादा थे यानी कि 40% फ्रेंच बोलते थे और 59 डच बोलते थे। 59 डच होने के बावजूद भी दोनों अपना कंट्री में इक्वल रिप्रेजेंटेशन स्वीकार कर लिया डच बोलने वाला, इसीलिए कंट्री में 80 होने के बावजूद भी फ्रेंच जो है स्वीकार कर लिया कि हम इक्वल रिप्रेजेंटेशन स्वीकार करते हैं, ठीक है। चलिए, because एक तरफ आप अगर आप चढ़िएगा इधर तो आप कंट्री से बाहर हो सकते हैं। Apart from the central and state government there is a third kind of government. उन्होंने क्या करा, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के अलावा एक अलग सा गवर्नमेंट बनाया जिसका नाम दिया उन्होंने कम्युनिटी गवर्नमेंट, जो कि इलेक्ट होता था, elected by the people belonging to one language community, जो कि हो गया डच हो सकता है, फ्रेंच हो सकता है, जर्मन हो सकता है, no matter where they live, कहीं से भी कोई आदमी खड़ा हो सकता है कम्युनिटी गवर्नमेंट के लिए और सभी लैंग्वेज के लोग उनको वोट करेंगे। This government has the power regarding cultural, educational and language related issue. इनको क्या पावर दिया गया था कि आप संस्कृति, सभ्यता, लैंग्वेज और एजुकेशन पे काम करिए कि वहाँ पे सब कुछ ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। You might find that Belgian model is very complicated. देखिए कितना कॉम्प्लिकेटेड है। It indeed is very complicated even for people living in Belgium. People जो वहाँ रहते थे उनके लिए भी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड था, but this arrangement have worked well so far. लेकिन अरेंजमेंट काम किया। They help to avoid civic strife between the two community, छोटी छोटी लड़ाइयाँ को कम करने में मदद किया। And a possible division of the country on linguistic lines, linguistic line होने के बावजूद भी एक पॉसिबल डिवीजन कंट्री का दिखाया हमें। When many country of Europe came together to form European Union, जब बहुत सारे कंट्री जो थे यूरोप के साथ में आके यूरोपियन कंट्री बना रहे थे, ब्रसेल को क्या किया गया था, हेडक्वार्टर चुना गया था उस समय। सोचिए कितना अच्छा से उनको उन्होंने इसको यूज करा था। तो एक बात आती है क्या, इसे क्वेश्चन क्या बन सकता है, अभी तक इतना पढ़े उसमें से लिख लीजिए क्वेश्चन कहीं। क्वेश्चन जो बन सकता है वो क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। पहला क्वेश्चन जो बन सकता है वह है कि highlight, highlight any three measures, three M E S E U R measures adopted by, adopted by Belgian government, Belgian government to ensure या to accommodate regional and cultural diversity. Regional cultural diversity को इस्टेब्लिश करने के लिए बेल्जियन गवर्नमेंट ने क्या-क्या मेजर को अप्लाई किया था, तो तीन चार बात लिख लीजिएगा। सबसे पहला बात, दोनों सेंट्रल गवर्नमेंट में दोनों कम्युनिटी के इक्वल मिनिस्टर होंगे। दूसरा बात, सेंट्रल गवर्नमेंट के सबऑर्डिनेट जो होगा स्टेट गवर्नमेंट नहीं होगा। तीसरा बात, अलग सा कम्युनिटी गवर्नमेंट बना दिया गया था, कैपिटल के लिए अलग सा एक गवर्नमेंट तैयार कर दिया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप लिख सकते हैं यहाँ पे क्या कि explain any three element of Belgian model, any three element of Belgian model of accommodation, Belgium, Belgian model of accommodation. बात समझे, एक ऐसा क्वेश्चन हो सकता है। एक और क्वेश्चन क्या हो सकता है आपका, फिलहाल इतने रहने दीजिए, ज़्यादा क्वेश्चन लेके क्या कीजिएगा। चलिए, या फिर और से लिख सकते हैं, लिख लीजिए, और लिखना है तो लिख सकते हैं आप, what are the some, what are the sum of the basic, sorry, what are some of basic, what are the basic, uh, basic element of the Belgian model of POWERSHARING. Power Belgian model of POWERSHARING का बेसिक एलिमेंट सब क्या क्या थे उसके बारे में लिख सकते हैं। या highlight the measure adopted by the Belgian government for the prevention of conflict in Belgium. Belgium में कॉन्फ्लिक्ट से बचाने के लिए क्या क्या गवर्नमेंट नीति बनाई थी इसके बारे में आप लिख सकते हैं। क्वेश्चन कुछ भी हो सकता है, जवाब सबका सेम होगा। अब पढ़ते हैं क्या कि हमने क्या सीखा इस बात से, ठीक है। What do we learn from this two story, हमने आखिर इस दो कहानी से सीखा तो क्या सीखा, इसके बारे में बात करते हैं। क्या है कि बोथ आर डेमोक्रेसी, दोनों कंट्री क्या थे, डेमोक्रेटिक थे। Yet the dealt with the question of POWERSHARING differently, POWERSHARING का तरीका को इन्होंने डिफरेंटली यूज करा। पहला क्या था, in Belgian the leader have realise that the unity of country is possible only by respecting the feeling and interest of different community. Belgian के जो लीडर सब थे उन्होंने रियलाइज करा था, इस बात को रियलाइज करा कि यूनिटी जो कंट्री का जो एकता है वो पॉसिबल तभी है जब हम लोग रिस्पेक्ट करें सबके फीलिंग और सबके इंटरेस्ट का, डिफरेंट कम्युनिटीज़ के और डिफरेंट रीजन के। सच अ रियलाइजेशन, ऐसा जो सोच था उनका, ऐसा रियलाइजेशन था, रिजल्ट कैसा किया, mutually acceptable arrangement for sharing power. Mutually accepted जो अरेंजमेंट था ना उस पावर के लिए सहमति उन्होंने बना पाया। Sri Lanka show us a contrasting example, Sri Lanka में अलग एग्जाम्पल देखने को मिला। It shows us that if a majority community want to force it dominance, अगर जो है मेजोरिटी कम्युनिटी जो है वांट टू फोर्स डोमिनेंस, अगर धौंस जमाएगा over other and refuses to share power, अगर पावर को शेयर करने से मना करेगा, it can undermine the unity of the country. इससे क्या होगा, कंट्री का अखंडता को और एकता को ठेस पहुंचेगा और सिविल वार भी हो सकता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Why POWER SHARING is desirable, क्यों POWER SHARING जरूरी है? दस two different sets of reason can be given in the favour of POWER SHARING. POWER SHARING के लिए दो रीजन दिया जाएगा। पहला जो है वो रीजन क्या है कि POWER SHARING is good because it help to reduce the possibility of conflict between the social group. POWER SHARING जरूरी इसलिए है because it help to reduce, हम कम करता है पॉसिबिलिटी ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, विद्रोह के होने का चांस को कम करता है, सोशल ग्रुप में आपस में झगड़ा होने का काम को, को कम करता है अगर हम लोग पावर को शेयर करते हैं तब। Since social conflict often lead to the violence, social conflict जो है एक वायलेंस का विद्रोह का रूप धर लेता है। एंड पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, इससे क्या होता है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होता है। तो अगर POWER SHARING करेंगे तो ensure the stability of the political order. Political order क्या होगा, स्टेब्लिश, स्टेबिलिटी रहेगा, यानी कि स्टेबल रहेगा। Imposing the will of the majority community, imposing the will of majority community over other may look like an attractive option in the short run, but in long run it undermine the unity of the nation. थोड़े समय के लिए बात किया जाए तो मेजोरिटी का बात मानना सही भी हो सकता है, लेकिन पूरे समय की बात की जाए तो इससे क्या होता है कि देश के एकता को खतरा हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। इसका क्या है कि tyranny, tyranny of the majority is not just oppressive of the minority, it often brings ruin to the majority as well. देखिए मेजोरिटी का सारा काम जो है ज़रूरी नहीं कि सिर्फ माइनॉरिटी को हार्म करे, हो सकता है कहीं कोई ऐसा भी होता है कि वो मेजोरिटी को भी परेशान कर दे, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि मेजोरिटी द्वारा कोई निर्णय लिया गया ताकि माइनॉरिटी को हार्म पहुंचे, हो सकता है कि वो माइनॉरिटी, मेजोरिटी को भी हार्म करे, ऐसा ही पॉसिबल हो सकता है, ठीक है। इस रीजन को बोलते हैं, जो आप रीजन अभी पढ़े हैं, इस रीजन को बोलते हैं हम लोग प्रूडेंशियल रीजन। क्या बोलते हैं? प्रूडेंशियल रीजन। प्रूडेंशियल रीजन क्या बताता है हमें कि POWER SHARING is good because it help to reduce the possibility of conflict between the social group. Social group में तनाव को कम करने के लिए POWER SHARING जरूरी है। इसे कारण क्या होता है, कभी कोई ऐसा भी होता है कि मेजोरिटी कम्युनिटी का जो टायरनी होता है, उनका जो ऑपरेसिव मेजर होता है माइनॉरिटी के लिए, वो बहुत खतरा बन जाता है, कभी कभी मेजोरिटी के लिए भी खुद खतरा बन जाता है कभी कभी, ठीक है। चलिए सेकेंड जो रीजन है उसका नाम है मोरल रीजन। क्या नाम है? M O R A L, moral reason. पहला रीजन क्या था? Prudential, P R U D N C I T I C I O L, ठीक है। प्रूडेंशियल रीजन था, उसमें क्या था देखिए, there is a second deeper reason why POWER SHARING is good for democracy. एक बहुत ही, अ, जरूरी रीजन क्या है कि POWER SHARING is very spirit of democracy. हम मेरे एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि POWER SHARING is very spirit of democracy, explain. Explain कीजिए कि POWER SHARING जो है वेरी स्पिरिट ऑफ डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी के लिए काफ़ी जरूरत है, इसको एक्सप्लेन करिए। देखिए क्या है इसमें कि democratic rule involve sharing power with those affected by exercise. देखिए डेमोक्रेसी में हम लोग रह रहे हैं, लोकतांत्रिक देश है अगर, तो जो POWER SHARING ऐसा किया जाना चाहिए कि जैसे मान लीजिए कि हम लोग जो, हम लोग जो पिसार हैं, ठीक है, मतलब ये हम लोग देशवासी हैं, हम लोग के ऊपर जो, हम लोग के ऊपर जो गवर्नमेंट है वो हमें कैसे यूज कर रहा है, कैसे चला रहा है, उससे हमको इफेक्ट हुआ कि नहीं। मान लीजिए कि लॉकडाउन लगा था तो हम लोग इफेक्टेड हुए हैं कि नहीं उससे, तो रीजन निर्णय किसका था, पीएम सर का निर्णय था, तो उनका निर्णय से हम लोग सब कुछ इफेक्ट हुए हैं। तो हमें जानने का अधिकार है कि हम किस निर्णय से हमें इफेक्ट हो रहा है, because हमको उसमें रहना है ना, to live with this effect. People have a right to be consulted how on they are being governed, कैसे उनको गवर्न किया जा रहा है इसको कंसल्ट करना जरूरी होता है। A legitimate government is one where citizen through participation acquire stake in the system. जैसे कि लेजिस्लेटिव क्या होता है, लेजिस्लेट क्या होता है कि जो भी हम लोग जिसे चुनते हैं नेता, राजनेता चुनते हैं, वो सब क्या है, जनता के अधीन है, यानी कि उनको बताना होगा, बिना जनता को बताए वो लोग कोई भी निर्णय नहीं ले सकते हैं। कहने का मतलब क्या है कि जनता का ध्यान हित में रखकर ही वो कोई निर्णय लेंगे। इस रीजन को बोलते हैं हम लोग मॉडल रीजन। इसमें ही POWER SHARING का अलग सा रोल है, ठीक है। Let us call the first set of region are potential. पहला रीजन क्या था, पोटेंशियल रीजन, दूसरा रीजन क्या था, मॉडल रीजन। बात समझ में आ गया? तो कोई आपसे पूछेगा what is potential region, what is modal region, समझ गए। एक क्वेश्चन यहाँ से ये बन सकता है। दूसरा क्वेश्चन क्या बन सकता है कि वही जो बताया आपको कि POWER SHARING is the very spirit of democracy, explain करें, दो क्वेश्चन बन सकता है। तीसरा क्या बन सकता है कि which values are associated with the idea of POWER SHARING. POWER SHARING के साथ ऐसा कौन सा आइडिया जो है एसोसिएट हुआ है। तो आइडिया क्या था, पोटेंशियल और मॉडल। पोटेंशियल में क्या था कि अगर हम लोग POWER SHARING करेंगे तो कॉन्फ्लिक्ट होने से बचेगा, देश में एकता बना रहेगा, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बनी रहेगी। मॉडल रीजन क्या था कि हम कैसे गवर्न किए जा रहे हैं, हमें कैसे शासन चलाया जा रहा है, हम पे कैसे शासन को थोपा जा रहा है, हमें उसको जानना जरूरी है, because उससे हम ही लोग इफेक्ट होंगे, ठीक है। अगला क्या हो सकते हैं कि what do mean by potential and modal region, इस जो लाइन है पैराग्राफ जो है इससे ये क्वेश्चन बन सकता है। अब पढ़ते हैं फॉर्म्स ऑफ POWER SHARING की POWER SHARING के क्या क्या फॉर्म्स हैं उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। <coughs> ठीक है, देखिए, the idea of POWER SHARING has emerged in opposition to the nation undivided political power. For a long time it was believed that all power of the government must reside in one person और वन ग्रुप। बहुत समय तक ऐसा माना जाता था कि पावर जो है गवर्नमेंट का वो किसी एक आदमी या किसी एक ग्रुप ऑफ पर्सन के हाथ में होगा। It was felt that if the person, if sorry, if the power to decide is widespread, it would not possible to take quick decision and to enforce them. जैसे मान लीजिए जो पस-, जो हमारा जो पावर जो है डिसाइड होगा, अगर वाइड डिस्प्रेड कर दिया जाएगा, it would not possible to take quick decision. अगर पावर को जो है डिस्प्रेड कर दिया जाएगा, मतलब बांट दिया जाएगा, तो डिसीजन लेने में दिक्कत होगा। But this notion have change, ऐसा जो सोच था वो चेंज हुआ with the emerge of democracy. जैसे लोकतांत्रिक आया, लोकतंत्र आया, ये जो बात था कि पावर शेयर कर देंगे तो डिसीजन लेने में दिक्कत होगा, ये बात खत्म हो गया।
On the basis of principle of democracy it is it that people are the source of all political power. ऐसा माना गया डेमोक्रेसी में कि पीपल, पीपल जो है, आदमी जो है, जनता जो है, पॉलिटिकल पावर के सारा सोर्स का सोर्स वही है, यानी कि स्रोता वही है। In a democracy people rule themselves through institution of the self government. People क्या करता है, खुद को रूल करवाता है इंस्टीट्यूशन से, किसी इंस्टीट्यूशन से of self government. In a good democratic government due respect is given to diverse group and views that exist in a society. Everyone has a voice in the shaping of public policy. Public policy को सुधार करने के लिए, जनता का उद्धार करने के लिए सबके पास अपना एक मत, अपना आवाज़ होना चाहिए और आवाज़ होता है डेमोक्रेसी में। Therefore it follow that the democratic political, democratic political power should be disturbed among as many citizen as possible. यानी कि क्या है हमारा कि जो भी हमारा यहाँ पे क्या है कि therefore it follows that in a democrat democracy political power, democracy में पॉलिटिकल पावर जो है should be distributed among as a many citizen possible. यानी कि जो पावर जो है, पॉलिटिकल पावर जो है, उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, बहुत सारे, बहुत सारे नागरिक में इसको बांटा जा सकता है, बहुत सारे सिटीजन में इसको बांटा जा सकता है, ठीक है। In modern democracies POWER SHARING arrangement can take many other form. Let us look at the form of the POWER SHARING. ये मॉडर्न डेमोक्रेसी में क्या है कि पावर को अलग-अलग तरीके से शेयर किया गया है। चलिए उनको एक एक करके पढ़ते हैं। पहला जो है हमारा power is shared among different organs of the government. Power को क्या किया गया है, डिफरेंट डिफरेंट जो है ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट में शेयर किया गया है। इसमें क्या है, such as legislature, executive and judiciary. Power को लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियरी में शेयर किया गया है, जिसमें सबसे ऊपर क्या है जुडिशियरी, फिर क्या है लेजिस्लेचर, फिर क्या है एग्जीक्यूटिव। यानी सबसे ऊपर हमारा न्यायालय, फिर हो गया हमारा लेजिस्लेचर यानी कि जिसमें हम लोग मंत्री वगैरह आते हैं, फिर आता है एग्जीक्यूटिव जिसमें हमारा पुलिस सिपाही गण आते हैं, ठीक है। Let us call the, इसमें क्या है, तीनों में क्या है चेक एंड बैलेंस रहता है, मतलब तीनों को एक दूसरे को देखा जा सकता है, तीनों एक दूसरे को देखेंगे कि तीनों अच्छा से काम कर रहा है कि नहीं, ठीक है। Let us call the horizontal distribution of power because it allow different organ of the place of a government place at the same level. देखिए गवर्नमेंट जो है तीनों सेम लेवल का है, लेकिन क्या है, ये क्या है, इनका जो पावर है वो अलग अलग है, ठीक है। इनको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। Such a separation ensure that none of the organ can exercise unlimited power. ये तीनों एक दूसरे के नीचे नीचे तो है, ठीक है। अभी आपने बताया कि जुडिशियरी, फिर हमारा ऊपर जुडिशियरी, फिर लेजिस्लेचर, फिर आके हमारा एग्जीक्यूटिव, लेकिन तीनों का जो है पावर डिफरेंट डिफरेंट है, लेकिन तीनों का लेवल सेम है, ठीक है। ऐसा इसलिए है because एक दूसरे को ये ताक झाँक कर सके कि क्या लेजिस्लेचर से काम कर रहा है कि नहीं, और जुडिशरी लेजिस्लेचर को देख सकता है, जुडिशरी जो है एग्जीक्यूटिव को भी देख सकता है कि अच्छा से काम कर रहा है कि नहीं। Such a separation ensure that, इससे क्या होगा, ऐसा इंश्योर होगा कि none of the organ can exercise unlimited power. इसलिए क्या होगा, कोई एक अकेला सभी पावर को एंजॉय नहीं कर सकता है। Each organ check the other, एक, एक ऑर्गन दूसरे को चेक कर सकता है कि क्या ये अच्छा से काम कर रहा है कि नहीं। This result in a balance of power among various institution. इससे क्या होगा कि पावर जो है बैलेंस हो जाएगा, सबके हाथ, एक के हाथों में नहीं पड़ेगा, ठीक है।
Last year we studied that in democracy even though minister and government official exercise power, they are responsible to the parliament और स्टेट असेंबली। मिनिस्टर जो है, गवर्नमेंट ऑफिशियल जो है, पावर को एक्सरसाइज करते हैं, लेकिन वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं कहाँ पे, पार्लियामेंट और फिर स्टेट असेंबली में उनको जवाब देना पड़ता है। सिमिलरली दो जजेस are appointed by the executive, मानते हैं कि जज जो है एग्जीक्यूटिव के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं, they can check the function of the executive और law made by the legislature. लेकिन फिर भी वो, वो जो जज है एग्जीक्यूटिव द्वारा चुने जाते हैं, लेकिन उन्हों-, उन्होंने क्या करना है, एग्जीक्यूटिव के, के फंक्शन को भी वो लोग देखते हैं, ठीक है, और उन पर भी लॉ बनाते हैं। This arrangement is called the system of check and balance. इसको क्या बोलते हैं हम लोग, system of check and balance. सबसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है what do you mean by check and balance. दूसरा बात, difference between horizontal POWER SHARING and vertical POWER SHARING, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन इस पर पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, सेकेंड नंबर की बात करते हैं। दो सेकेंड नंबर क्या है कि power can be shared among government at different level. Power जो है गवर्नमेंट के बहुत सारे डिफरेंट लेवल पर भी शेयर किया जाता है। और general government for the entire country and government at the provincial और रीजनल लेवल, जो, जो है ना इंटायर कंट्री के लिए एक अलग गवर्नमेंट होगा, गवर्नमेंट प्रोविंशियल के लिए अलग होगा, रीजनल के लिए अलग होगा, ठीक है। Such a general government for the entire country usually called federal government. हमारा क्या है, इंडिया क्या है, India is a federal country. इसमें क्या है कि सबसे सेंट्रल गवर्नमेंट है, फिर स्टेट गवर्नमेंट है, ठीक है, ऐसे डिवाइड किया हुआ है। In India we refer to as a central और इंडियन गवर्नमेंट। इंडिया में क्या है हमारा, या तो इंडियन बोलते हैं या फिर सेंट्रल बोलते हैं। एक गवर्नमेंट वो हो गया जो कि पूरे कंट्री को देखता है। The government at the provincial और regional level are called different names in different country. जो गवर्नमेंट होते हैं ना प्रोविंशियल या रीजनल लेवल पे, उनका जो अलग-अलग नाम है अलग-अलग कंट्री में। हम लोग इंडिया में क्या बोलते हैं, स्टेट गवर्नमेंट। क्या बोलते हैं इंडिया में हम लोग बोलते हैं state government. This system is not followed in all country. सभी देशों में ऐसा सिस्टम यूज नहीं किया सकता है, नहीं किया जाता है। There are many country where there are no provincial और स्टेट गवर्नमेंट। ऐसा बहुत सारे कंट्री है जहाँ पे अभी तक कोई प्रोविंशियल या स्टेट गवर्नमेंट नहीं है। But in those countries like ours where there are different level of government, the constitution clearly lays down the power of different levels of the government. लेकिन हमारे तरह ही उनका जो कॉन्स्टिट्यूशन भी है वही पावर को क्या कर रहा है, इक्वली शेयर कर रहा है, भले वहाँ पे स्टेट नहीं है। This is what they did in the Belgium but to was refuse in Sri Lanka. जैसे बेल्जियम में जो क्या है, पावर को शेयर तो किया गया लेकिन कोई किसी का अधिक, अधीन नहीं था, लेकिन यही क्या किया गया श्रीलंका में इस बात को नेग्लेक्ट किया गया था। The same principle can be extended to the level of government lower than state government such as called municipality या पंचायत। हमारा क्या होगा, सबसे ऊपर सेंट्रल हो गया, फिर स्टेट हो गया, इसके अंदर म्यूनिसिपैलिटी आ गया या पंचायत आ गया, ऐसे करके पावर क्या करेगा, शेयर करा गया है। Let us call division of power involving higher and lower level of the government vertical division of power. तो वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर में क्या होता है, सबसे ऊपर सेंट्रल, फिर स्टेट, फिर हमारा म्यूनिसिपैलिटी, फिर पंचायत, ऐसे करके हो गया। हॉरिजॉन्टल में क्या हो गया, लेजिस्लेचर, जुडिशियर, सॉरी जुडिशियरी, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव, ठीक है, बात समझ गए।
चलिए, these are at some length in the next chapter. क्या है हमारा, इसको हम लोग थोड़ा और आगे चैप्टर में पढ़ेंगे, फेडरलिज्म जब पढ़ेंगे तब, ठीक है। थर्ड बात करते हैं, थर्ड हमारा क्या है कि पावर में also be shared among different social group. Power क्या का पहला बात क्या पढ़ा हमने कि power can be shared among different organ of the government. फिर क्या पढ़ा, power can be shared among different government and different level. पहले तो गवर्नमेंट में पावर शेयर करना है डिफरेंट ऑर्गन में, फिर क्या करना है, गवर्नमेंट जो बना वो उसके डिफरेंट लेवल में पावर शेयर करना है, ठीक है। दो शेयरिंग हमने पढ़ लिया, एक क्या था हॉरिजॉन्टल शेयरिंग, एक क्या था वर्टिकल शेयरिंग। देखिए वर्टिकल में क्या है ना कि इसका पावर, सेंट्रल का पावर कुछ ज़्यादा है, स्टेट का पावर कुछ कम है, और क्या है हमारा म्यूनिसिपैलिटी का पावर कुछ कम है। लेकिन वही हॉरिजॉन्टल पावर में क्या रहता है, जुडिशियरी, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, तीनों का पावर तो सेम है, लेकिन एक तीनों को देख सकता है कि इसका काम क्या है, इसका काम क्या है। लेकिन ये स्टेट को कोई मतलब नहीं कि सेंट्रल काम कैसे कर रहा है, म्यूनिसिपैलिटी इसके अधीन नहीं है, लेकिन बल्कि स्टेट, सॉरी स्टेट म्यूनिसिपैलिटी के अधीन नहीं है, लेकिन म्यूनिसिपैलिटी क्या है स्टेट के अधीन है। ये बात गलत है, ये बात सही है। म्यूनिसिपैलिटी स्टेट को जवाब देगा, स्टेट म्यूनिसिपैलिटी को जवाब नहीं देगा, इसको ऑर्डर करेगा, ठीक है। चलिए, पावर में also be shared among different social group. Power जो है डिफरेंट सोशल ग्रुप में भी शेयर किए जाते हैं, वो कैसे देखिएगा। Such a religious and linguistic group are called community government in Belgium. जैसे, जैसे बेल्जियम में कम्युनिटी गवर्नमेंट था ना, is a good example of this arrangement. वो क्या है, काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है इस अरेंजमेंट के बारे में। क्या है, in some countries there are constitutional and legal arrangement whereby socially weaker section and women are represented in the legislature and administration. Administration क्या है कि बहुत सारे ऐसे कंट्री है जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल या लीगल अरेंजमेंट के तहत सोशली वीकर सेक्शन जो है या फिर वोमेन जो है वो लेजिस्लेचर या एडमिनिस्ट्रेशन में क्या हो रहा है, रिप्रेजेंट किए जा रहे हैं। जैसे कि last year we study that system of reserve constituency. Reserve constituency के अंदर क्या पढ़ा था हमने कि in assembly and the parliament of a country this type of arrangement is meant to give a space in the government administration to diverse social group who otherwise, who otherwise would feel alienated from the government. जिनको ऐसा लगता है कि वो गवर्नमेंट से अलग है, जिनको हम लोग अति पिछड़ा या दलित बोलते हैं, उनके लिए एक अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी तैयार की गई है। This method is use to give minority community a fair share in power, ताकि उनको पावर के शेयर में बराबरी का अधिकार मिले। इसके लिए क्या बनाया था, एक अलग कम्युनिटी गवर्नमेंट, जैसे कि दलित, अति पिछड़ा, पिछड़ा, economically weak section, S C, S T, अलग अलग तरीका से बनाया गया है। In unit 2 will solve look at the various ways of accommodating social diversity. हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर फेडरलिज्म में इसको, ठीक है। चौथा शेयरिंग क्या होता है, power sharing arrangement can also be seen in the way of political parties, pressure groups and movement. Power sharing जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज, प्रेशर ग्रुप्स और मूवमेंट में भी दिखाई देता है। पॉलिटिकल पार्टी क्या हो गया, जो अभी रन कर रहा है। प्रेशर ग्रुप क्या हो गया, जो कि अपोजिशन हो गया, यानी कि प्रेशर ग्रुप को बोलते हैं अपोजिशन। जैसे कि मान लीजिए कि अगर कहीं पे अगर बीजेपी की सरकार है और कांग्रेस जो है क्या है हमारा, हमारा जो है उसका सरकार नहीं है तो क्या होता है, अपोजिशन का काम करेगा। और अगर कांग्रेस का सरकार है, बीजेपी की सरकार नहीं है, तो बीजेपी क्या करेगा, हमारा जो होगा तो क्या होगा, अपोजिशन का काम करेगा, यानी कि चेक करेगा कि कांग्रेस, कांग्रेस जो अच्छा काम कर रहा है कि नहीं है। अगर नहीं कर रहा होगा तो बीजेपी हम लोग को बताएगा, हल्ला करेगा कॉन्स्टिट्यूशन में कि आप ऐसा गलती कर दिए, सुनते नहीं आप, आप तो अच्छा समझदार हैं, ठीक है। क्या करता है, प्रेशर ग्रुप और मूवमेंट जो होता है कंट्रोल करता है या फिर इन्फ्लुएंस करता है दो जिन पावर, जो पावर में है ना उसको कंट्रोल करता है या उस पर दबाव बनाता है। In a democracy the citizen must have freedom to choose among various container of the power. Power के जितने भी कंटेनर है उनको चुनने का सिटीजन को एक फेयर चांस मिलता है। In contemporary democracy this take the form of competition among the different party. इससे क्या हो गया, इन डेमोक्रेसी कॉम्पिटिटरी में क्या हो गया, एक जो पावर का कंपटीशन जो हो, power forms of competition among different party, her party के लिए क्या हो गया, कंपटीशन का माहौल क्रिएट हो गया। Such competition ensure that power does not remain in one hand. ये कंपटीशन से क्या समझ में आता है कि पावर हमेशा किसी एक की, सत्ता किसी हमेशा एक के हाथ में नहीं रहती है, सत्ता कभी भी छीन सकती है, इसलिए अच्छा काम करो, जनता शाबाशी देगी, शाबाशी के तौर पे क्या देगी कि आपको नेक्स्ट चुनाव में जिताएगी। अगर आप कुछ किए तो आपको अपोजिशन लात मार के भगा देगा और दूसरा बार उसका सरकार हो जाएगी। In the long run power is share among different political party. लंबे समय की बात करें तो पावर जो है डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टी में भी शेयर किए जाते हैं, that represent different ideology and social groups. जैसे कि देखिए POWER SHARING जो होगा डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टी में क्या आता है जो कि डिफरेंट आइडियोलॉजी से या डिफरेंट सोशल ग्रुप के लिए बनाए। जैसे मान लीजिए दलित ग्रुप का कोई पार्टी रहता तो उसको ज़्यादा सपोर्ट किया जाता। Some time this kind of sharing can be direct, जो शेयरिंग है ना POWER SHARING वो डायरेक्ट हो सकता है, या व्हेन, जैसे कब हो सकता है ऐसा कि पावर जो है शेयरिंग डायरेक्ट हो जाए, जब when to और मोर पार्टी, दो या दो से अधिक पार्टी जो है एक अलायंस फॉर्म करके यानी साथ में आकर के महागठबंधन जिसको बोलते हैं, गठबंधन बोलते हैं, टू कॉन्टेस्ट इलेक्शन, साथ में मिलकर इलेक्शन लड़ेगा, ऐसा कब हो सकता है, तब जाके POWER SHARING जो है डायरेक्टली भी किया जा सकता है। If their alliance is elected, अगर उनका जो अलायंस है, उनका जो गठबंधन है वो जीतता है, they form a coalition government. तो ऐसा क्वेश्चन क्या हो सकता है, what do mean by coalition government, when two or more parties come together to held an election, to join election, and if they elected they form a coalition government and thus share power. तब क्या करते हैं, उन्होंने पावर को शेयर करना शुरू कर सकते हैं उन्होंने, ठीक है। In a democracy we find interest groups such as those of traders, businessmen, industrialist, farmers and industrial worker. एक जो है डेमोक्रेसी में एक इंटरेस्ट ग्रुप बनाया जाता है जिसमें कि ट्रेडर, बिजनेसमैन, इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं, बड़े-बड़े उद्योगपति जो होते हैं उनका उसमें इच्छा रहता है उसमें। They also will have the share in government power, उनका भी कुछ हिस्सेदारी रहता है गवर्नमेंट के पावर में, आइदर थ्रू पार्टिसिपेशन, या तो पार्टिसिपेशन गवर्नमेंट कमेटी में, या bringing influence on the decision making process. जो डिसीजन मेकिंग है उनमें उनका बड़ा सा एक गजब का क्या होता है, इन्फ्लुएंस रहता है। मान लीजिए कोई ऐसा डिसीजन लिया गया जिनसे उनको दिक्कत हो जाए, वो भी नहीं, उन लोग नहीं होने दे सकते हैं।
बिकॉज वो लोग क्या उन्हीं की वजह से देश चल रहा है, बिकॉज उनका वो काफ़ी रिच है। लेकिन अगर उनके खिलाफ उनके साथ भी किया जाए तो बाकी कम्युनिटी का भी ध्यान रखा जाएगा। मतलब क्या है, उनका एक गलत एक इन्फ्लुएंस जरूर होता है, ठीक है। In unit third, third unit जो है आपको पढ़ना ही नहीं है सर, तो इसमें हम लोग बातें नहीं करेंगे। <coughs> वही लिखा हुआ कि we shall study on the working of political party, pressure group and social movement, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे ही नहीं। आपको मन होगा तो आप पढ़ सकते हैं। मे बी हम लोग जब इसको चैप्टर खत्म कर लेंगे तब उस चैप्टर को पढ़ा दिया जाएगा। फिलहाल तो हम लोग सिर्फ और सिर्फ जो आपका बोर्ड है उसी के बारे में बात करेंगे। तो इस फॉर्म ऑफ POWER SHARING में जो क्वेश्चन बनते हैं वो क्वेश्चन किस प्रकार बनते हैं, पहला क्वेश्चन लिख लीजिएगा। Let me write some questions. आप क्वेश्चन को उतारते जाइए और पहला क्वेश्चन लाइन से लिखते जाइए सभी क्वेश्चंस को। जो पहला क्वेश्चन होंगे वो पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। जो फॉर्म्स ऑफ POWER SHARING जो चैप्टर है ना, उसका जो पहला क्वेश्चन है वो लिखिएगा, वो क्या होगा कि एक्सप्लेन, ऐसे लिखिएगा, explain the difference between the horizontal and vertical POWER SHARING. Explain the difference between <coughs> difference between horizontal and vertical POWER SHARING, ठीक है। POWER SHARING आप सुन रहे हैं, आप लिखते जाइएगा, मैं एक थोड़ा सा हिंट दे रहा हूँ आपको कलम चला करके। पहला क्वेश्चन ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन लिख लीजिएगा, describe the way in which power can be share among different level of the government. Describe the way in which, in which POWER SHARING can be, मतलब सेकेंड लाइन जो लिखा हुआ है कि POWER SHARING can be among different government at different level, explain करिए, ऐसा एक क्वेश्चन हो सकता है। तीसरा क्वेश्चन हो सकता है, तीसरा, तीसरा क्वेश्चन जो हो सकता है वो इस प्रकार हो सकता है। तीसरा क्वेश्चन लिखिएगा ऐसा कि पावर इज ऑल्सो, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट देखिएगा, ऐसा डॉट लगा लीजिए, power is also shared, power is also shared among, among different, different social groups, social, social groups, star mark, explain, explain करिए विथ एन एग्जाम्पल, एक्सप्लेन करिए एग्जाम्पल के साथ। एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, सोशल ग्रुप कहाँ था, बेल्जियम में जो सोशल ग्रुप था कम्युनिटी गवर्नमेंट का, उसका एग्जाम्पल दे दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे क्या है हमारा, आगे जो क्वेश्चन लिख सकते हैं आप, क्वेश्चन ऐसा हो जाएगा, what do you mean by, what do you mean by coalition government, what do you mean by coalition government, coalition government, कैसा लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं। या लास्ट क्या हो सकता है, लास्ट लिख सकते हैं आप एक क्वेश्चन और कि POWER SHARING is, POWER SHARING POWER SHARING can also be seen in, POWER SHARING can also be seen in political parties, political parties, pressure groups, pressure groups, pressure groups and movements. Explain करिए, ऐसा आप इसको एक क्वेश्चन लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये सभी क्वेश्चन जो हैं आप ऐसा करके वहाँ से आप देख करके लिख सकते हैं। तो ये सभा यहीं पे समाप्त की जाती है, चैप्टर आपका यहीं पे ख़त्म होता है। आप ncert के क्वेश्चन और जो 10 12 15 क्वेश्चन जो मैंने बताया है वो सभी आप क्वेश्चन कर लेते हैं, आपका बल्ले बल्ले हो जाएगा। इसके अलावा आप चाहें तो सिर्फ और सिर्फ SST का भी नोट खरीद सकते हैं, जो कि उसका कॉस्ट आपको पड़ेगा, मे बी, अ, उसका कॉस्ट का आपको जो डिस्क्रिप्शन में डिटेल होगा तो दिया जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं और आप उसको परचेज कर सकते हैं। परचेज करने के लिए या इसके विषय में और जानकारी के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं 7488654738 पे। आपको सारी जानकारी यहाँ पे दी जाएगी, आप वहाँ से निश्चिंत होकर के जो भी आपको समझना है वहाँ समझ सकते हैं। कैसे आप हमारे इस ग्रुप में जुड़िएगा, कैसे आपको पढ़ाई के लिए समझाया जाएगा, कैसे आपका इन डिटेल सभी अरेंज किया जाएगा, आपका जो भी, जो भी तैयारी हुआ है, आपका अगर एक चैप्टर हुआ है तो इसके बाद आप कैसे करिए ताकि आपका सब कुछ ठीक हो जाए, सब कुछ मैनेज हो जाए। पहले कौन चैप्टर पढ़ना है, कौन सा क्वेश्चन करना है, कौन सा बुक करना है, कौन सा क्वेश्चन नहीं करना है, कौन सा बुक नहीं करना है, अभी क्या गलती नहीं करना है, क्या सही करना है, सभी के बारे में इन डिटेल आपको समझाया जाएगा। एक प्रॉपर प्लान बना के दिया जाएगा कैसे आप काम करिएगा उस प्रोजेक्ट पे, ताकि आपका CBSE बोर्ड जो है, आपका एग्जाम जो है क्लियर हो जाए और अच्छी तरीके से आप बेफिक्र होकर के इस एग्जाम को क्लियर कर पाएँ। So thank you so much. उम्मीद करता हूँ कि आपको लेक्चर समझ में आया होगा। समझ में आया और इस तरह के लेक्चर देखने के लिए सब्सक्राइब करें चैनल को। And thank you so much. मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Bye bye, take care, good night और गुड डे, और जो भी आप, जब भी आप वीडियो देख रहे हो। Bye bye.